अगर आपको गंजापन हो गया है, बाल ज़्यादा झड़ते हैं, बाल ठीक नहीं हो रहे, झड़ते ही जाते हैं, झड़ते ही जाते हैं, शैम्पू यूज कर लिया है, साबुन यूज कर लिया, एलोपैथी डॉक्टर दिखा दिया, तेल लगा लिए, सब कुछ लगा लिया, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बाल झड़ते ही जाते हैं, बाल सफ़ेद होते चले जाते हैं, तो उसके लिए बहुत अच्छा उपाय है। साथ ही साथ पेट में दर्द होता है और पेट में अफारा है, एसिडिटी है, दस्त लगते हैं, पेचिस लगती है, उसके लिए भी बहुत अच्छा काम करता है। तो चलिए मैं जिस औषधि पौधे के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ, जिसकी मैं पहचान कराने जा रहा हूँ, इसको आप ध्यान से देखिए। ये जो पौधा है इसको मदन घंटी कहा जाता है। मदन घंटी का पौधा बरसात के समय में आसपास मिलता है। तो जिनके बालों में कोई समस्या है, बाल सफ़ेद हो रहे हैं, बालों में रूसी हो गई है, बाल जो दोमुहे हो रहे हैं, बाल झड़ रहे हैं, उन सभी समस्याओं को दूर करने के लिए आपको करना क्या है, ये जो मदन घंटी देख रहे हैं, मदन घंटी का ताज़ा लीजिए, ताज़ा पौधा लीजिए मदन घंटी का। कम से कम आप आधा किलो ताज़ा पौधा लेकर के और आधा किलो भृंगराज को ले लें और आप एक किलो आंवले ले लें ताज़े वाले, गुठली निकाल दें। ये तीन औषधियाँ लेनी है और कूट ले, कूट पीस करके आप वो जो एकदम कूट के मोटा मोटा कूट ले इमाम दस्ते से, और एक से दो लीटर लेना है नारियल का तेल। उस नारियल के तेल में आप इन सभी औषधियों को डाल करके कल के बना लें, यानी कि तेल में डाल करके पका लें, खूब अच्छी तरीक़ा से पका ले। जब ये औषधियाँ कुछ हरेपन छोड़ करके काली काली कलर की होने लगे, तब इनको उतार करके ठंडा होने के बाद तेल को शीशी में भर लें छान करके, और उस तेल को अगर लगाते हैं तो तेल जो आपके बाल धुएँ हो रहे हैं वे ख़त्म हो जाएंगे, झड़ते हुए रुक जाएंगे और गंजापन में दोबारा बाल आने शुरू हो जाएंगे। ये बालों की समस्त प्रकार की समस्याओं को दूर करने के लिए अद्भुत माना जाता है। दोस्तों, जिनको पेचिस पड़ रही है, दस्त की शिकायत है, जिनको बदहजमी है, कब्ज हो, एसिडिटी हो, अफारा हो, यानी कि पेट फूल रहा हो, ऐसे में आपको करना क्या है, आपको ले लेना है ये जो औषधि देख रहे हैं इसको लेना, यानी कि आप 10 ग्राम इस औषधि को 10 ग्राम आंवला, 10 ग्राम हर, 10 ग्राम बहेड़ा और 10 ग्राम बोमई जिसको बनतुलसी कहते हैं उसकी पत्तियां, इन सभी को लेकर के चूरन बनावे। या अगर ताज़ी मिलती है तो अच्छी बात है, इनको पीस करके प्रयोग कर सकते हैं सोरस की तरह, वरना इसका चूरन बनावे। और उस चूरन को अगर खाना खाने के बाद गुनगुने जल के साथ सेवन करते हैं तो ये पेचिस में, जिनको बहुत ज़्यादा पेचिस पड़ती है, ठीक ना होती हो, किसी दवा से पेचिस ठीक ना होती हो, उन पेचिस को दूर करने के लिए ये अद्भुत और लाभकारी माना जाता है।
दोस्तों, इसको पहचानिएगा, इसको देखिएगा, ये मदन घंटी का पौधा है और ये भारतवर्ष में सब जगह मिलता है। तो बहुत अच्छी जानकारी मैंने आपको दी है, आप इसका उपयोग करके लाभ ज़रूर पाइएगा, बहुत ज़्यादा गुणकारी है। ये कब्ज में अच्छा काम करता है। कब्जे है, बहुत पुरानी कब्ज है, बवासीर परेशान करती है कब्जे के कारण। तो कब्ज को दूर करने के लिए आप इस औषधि को साथ में सौंठ और पिपली मूल तथा अतीस इनको मिला करके अगर प्रयोग करते हैं तो ये कब्ज जैसी भयानक स्थिति को ये नियंत्रण करती है, कंट्रोल करती है, ख़त्म करती है। तो दोस्तों, जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दें। ये छोटी छोटी से फूल देख रहे हैं, ये मदन घंटी के फूल है। इसके पौधे आसपास मिल जाते हैं बरसात के समय में। तो हम आज के लिए बस इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे कुछ और जानकारी के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद।